जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की कक्षा स्टार्ट हो चुकी है, तो सभी लोग लाइव आ जाएं। और आज हम फिर गणित शिक्षा शास्त्र में आगे का जो पार्ट लेकर के आए हैं, सभी लोगों के लिए टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ना है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए सभी लोगों को टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है, फिर उसमें सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रिक और ज्वाइन हो जाना है। ठीक है, हमारी ये निरंतर कक्षाएं चल रही हैं, तो सभी लोगों के लिए इसी प्रकार से जुड़े रहना है और पीछे वाले जो भी नए साथी हैं वो पिछले वीडियो अवश्य देखें। ठीक है, स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज का ये वीडियो। सभी लोग लाइक जरूर कर दें वीडियो को, ठीक है। और स्टार्ट होने वाली है आज की ये कक्षा, फटाफट से आपको उत्तर बताना होता है, तो स्टार्ट करेंगे। ठीक है, स्टार्ट होने वाली है। तो आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वो है, निम्न में से कौन सा शिक्षण सूत्र निगमन विधि से संबंधित नहीं है? तो निगमन विधि और आगमन विधि आप सभी लोगों ने पढ़ी है, तो यहां पर उत्तर बताना है कौन सा निगमन विधि से संबंधित नहीं है। उत्तर क्या हो जाएगा, सभी को कमेंट में लिखना है फटाफट से, सभी लोग उत्तर बताएंगे। तो उत्तर क्या हो जाएगा, प्रश्न क्रमांक 122 का उत्तर बताएंगे। सामान्य से विशिष्ट, सूक्ष्म से स्थूल, नियमन से नियम से उदाहरण, अज्ञात से ज्ञात की ओर। तब आपका जो उत्तर होगा दोस्तों वो क्या होगा? तो जितेंद्र जी, सुरेंद्र जी, बहुत बढ़िया, डी नंबर इसका सही होगा, है ना। शिक्षण सूत्र निगमन विधि से संबंधित नहीं है, तो वो अज्ञात से ज्ञात की ओर निगमन विधि से संबंधित नहीं है, यानी कि जो डी नंबर का है वो इसका सही होगा। निगमन विधि के मूल तथ्य देखो, नियम से उदाहरण की ओर, है ना, सामान्य से विशिष्ट की ओर, सूक्ष्म से स्थूल की ओर, ये जो होते हैं वो निगमन विधि के उदाहरण होते हैं। ये इस प्रकार से आपको याद रख लेना है। आगमन और निगमन विधि सभी लोगों को पढ़ना है, ठीक है। तो निगमन विधि में क्या होता है, नियम से उदाहरण की ओर, सामान्य से विशिष्ट की ओर, सूक्ष्म से स्थूल की ओर, ये क्या है, निगमन विधि है, ठीक है। निम्न में से कौन सा परियोजना विधि का मुख्य सिद्धांत नहीं है? तब हमें उत्तर बताना है। सभी लोग उत्तर बताएंगे, फटाफट से बताएंगे। साथ सही लोग, आपका जो परियोजना विधि का मुख्य सिद्धांत नहीं है, करके सीखना, जीवन से सीखना, विद्यार्थियों के सहयोग एवं साहचर्य से सीखना, या फिर रटकर याद करना। तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा, 123 का सभी लोगों को बताना है। सभी को जय हिंद, सभी को गुड आफ्टरनून। सभी लोग जल्दी जल्दी से उत्तर बताना है। उत्तर क्या होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो कौन सा परियोजना विधि का मुख्य सिद्धांत नहीं है, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा। तो सभी लोगों ने जो उत्तर बताया है, कुछ लोग बता रहे हैं डी, बहुत बढ़िया, डी आंसर बिल्कुल सही है आप लोगों का। परियोजना विधि का मुख्य सिद्धांत नहीं है तो रटकर याद करना ये नहीं है, तो याद रख लेना हमें, ठीक है। परियोजना विधि बाल केंद्रित व स्वयं करके सीखने की विधि है जो दैनिक जीवन से संबंधित होता है। इसमें बहुत सारे विद्यार्थी मिलकर कार्य करते हैं तथा स्वतंत्र चिंतन करते हैं। इस विधि के जन्मदाता माने जाते हैं किलपैट्रिक। अगर आपसे पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा, कि ये जो विधि है, कौन सी विधि? परियोजना विधि। परियोजना विधि के जो जन्मदाता माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? तो किलपैट्रिक महोदय माने जाते हैं। ये चीज आपको याद रख लेनी है। अगला प्रश्न है, आगमन विधि निम्न में से किसके लिए उपयुक्त है? तब आपको उत्तर बताना है। प्रश्न क्रमांक 124 का सभी लोग उत्तर बताएंगे। आगमन विधि किसके लिए उपयुक्त है? सूत्र स्थापित करने के लिए, सवाल को सूत्र द्वारा हल करने के लिए, सवाल को समझने के लिए या फिर सवाल को बनाने के लिए। तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? 124 का उत्तर सभी लोगों को बताना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो जल्दी से बताओ आगमन विधि निम्न में से किसके लिए उपयुक्त है? तब आप सभी का जो उत्तर आ रहा है, कुछ लोग सी बता रहे हैं, कुछ लोग बी बता रहे हैं, उत्तर हो जाएगा ए। ए मतलब सूत्र स्थापित करने के लिए आगमन विधि, सूत्र स्थापित करने के लिए आगमन विधि का प्रयोग किया जाता है। इसकी क्रियाविधि विशेष से सामान्य की ओर प्रवृत्त होती है, विशेष से सामान्य की ओर प्रवृत्त होती है, जबकि निगमात्मक विधि सामान्य से विशेष की ओर। याद रख लेना, निगमनात्मक विधि जो है वो सामान्य से विशेष की ओर और जो आगमन विधि है वो विशेष से सामान्य की ओर होती है। तो ये चीज आपको याद रख लेनी है। अगला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, और खेल विधि के जन्मदाता कौन है? तब हमें उत्तर बताना है। 125 का उत्तर सभी लोग बताएंगे। खेल विधि के जन्मदाता फ्रॉबेल, मॉन्टेसरी, डाल्टन या फिर सिगमंड फ्रायड। तब उत्तर क्या होगा? सभी लोगों को आंसर बताना है। खेल विधि के जो जन्मदाता माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? तब सभी लोगों ने उत्तर बताया है। अधिकांश लोगों के उत्तर आ रहे हैं ए, बहुत बढ़िया। ए नंबर का जो खेल विधि के हैं वो फ्रॉबेल माने जाते हैं, विकल्प नंबर ए इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गणित वह भाषा है जिससे परमेश्वर ने संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया है, यह कथन किसका है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 126 का आंसर सभी लोगों को बताना है। गणित वह भाषा है जिससे परमेश्वर ने संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया है, ये जो कथन है वो किसका है? सभी का आंसर आने चाहिए, जल्दी से सभी लोग आंसर बताएंगे। क्या हो जाएगा आपका? गैलीलियो, प्लेटो, रसेल या फिर हैमिल्टन। तो आपका उत्तर क्या होगा? जल्दी से उत्तर हमें बताना है, फटाफट से सभी लोग लिखेंगे। चार विकल्पों में से एक विकल्प का चयन सभी को करना है और चार में से जल्दी से बताओ, तब आपका उत्तर हो जाएगा गैलीलियो। गैलीलियो ने कहा है कि गणित वह विषय है जिसमें परमेश्वर ने संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया है। तो आप सभी को याद रख लेना है, ये गैलीलियो महोदय का कथन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। गणित के सूत्रों की स्थापना हेतु उपयुक्त विधि कौन सी है? सूत्रों की स्थापना हेतु उपयुक्त विधि हमें बताना है, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? जल्दी से उत्तर बताओ, सभी लोग उत्तर बताएंगे। आपका पहला जो विकल्प है वो है निगमन विधि, दूसरा योजना विधि, संश्लेषण या इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो उत्तर होगा वो क्या होगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए सभी को बताना है, तो जल्दी जल्दी से कमेंट में लिखेंगे उत्तर क्या हो जाएगा। तो जल्दी बताओ, तब आपका उत्तर हो जाता है 127 का क्या होता है, जल्दी से हमें बताना है कि जो गणित के सूत्रों की स्थापना हेतु उपयुक्त विधि मानी जाती है वो कौन सी मानी जाती है। तब आपने बताया है, क्या बताया है, ए, ए मतलब निगमन विधि। इस विधि द्वारा गणितीय सूत्रों की स्थापना आसानी से की जाती है। सभी लोगों को याद रख लेना है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। निगमन विधि के बारे में हम बिल्कुल पढ़ रहे हैं निरंतर। अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है, शिक्षण की एक विधि जिसमें विद्यार्थी स्वयं अन्वेषक के रूप में कार्य करते हैं तथा समस्याओं का समाधान करते हैं, वो विधि कौन सी है? जल्दी से कमेंट में लिखना है। चार विकल्प हमारे सामने मौजूद हैं, चार में से एक का चयन करना है। उत्तर क्या हो जाएगा, 128 का उत्तर हमें बताना है। सभी लोग उत्तर बताएंगे। उत्तर क्या होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए जल्दी जल्दी से उत्तर बताना है। तब आपका उत्तर क्या होगा दोस्तों, उत्तर हो जाएगा 128 का आपका है, मतलब अनुसंधान विधि में विद्यार्थी स्वयं अन्वेषक के रूप में होता है, मतलब जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर सभी लोगों के, भूपेंद्र जी, मंगल जी, गोपाल जी, पुष्पेंद्र जी। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में अधिगम की गतिविधि आयोजित करने में अत्यंत प्रभावशाली कारक निम्न में से कौन सा है? कक्षा में अधिगम की गतिविधि आयोजित करने में अत्यंत प्रभावशाली जो कारक माना जाता है वो कौन सा कारक माना जाता है? सभी लोगों को आंसर बताना। अभिप्रेरण, अनुशासन, पाठ्य विवरण या फिर श्रव्य दृश्य सामग्री। तो 129 का आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से सभी लोगों को बताना है। जो भी हमारे नए साथी हैं वो जो है सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। वीडियो को सभी को लाइक करना है। तो 129 का जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा अभिप्रेरण। कक्षा में अधिगम की गतिविधि आयोजित करने में अत्यंत प्रभावशाली कारक है तो वो है अभिप्रेरण, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया आंसर सभी लोगों के अधिगम की गतिविधि आयोजित करने में दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री का प्रयोग एक प्रभावशाली कारक है। अभिप्रेरण अधिगम गतिविधि प्रारंभ करने की पहली क्रिया है, तो सभी को याद रख लेना है। गणित शिक्षण की विधि जो छोटी कक्षाओं को पढ़ाने के लिए उपयुक्त नहीं है वह कौन सी है? छोटी कक्षाओं के लिए उपयुक्त नहीं मानी जाती वो कौन सी है? तब आपको बताना है। चार विकल्प हैं, फटाफट से उत्तर बताना है। उत्तर क्या हो जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट विश्लेषण विधि, प्रयोगशाला विधि, व्याख्यान विधि या फिर आगमन निगमन विधि। तो छोटी कक्षाओं को पढ़ाने के लिए उपयुक्त नहीं मानी जाती वो विधि हमें हमें यहां पर बताना है। तब 130 का जो आपका उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा दोस्तों, वो होगा व्याख्यान विधि, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है, बी व्याख्यान विधि जो होती है वो छोटी कक्षाओं के लिए पढ़ाने के लिए उपयोग नहीं मानी जाती, तो बी नंबर का इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बी नंबर सही है। बिट्टू जी, पुष्पेंद्र जी, दिलीप जी, उर्मिला जी, बहुत बढ़िया है ना। व्याख्यान जो विधि है मनो अमनोवैज्ञानिक तथा शिक्षक केंद्रित विधि है, यह बाल केंद्रित शिक्षण प्रणाली नहीं है, अतः छोटी कक्षा में गणित शिक्षक हेतु अनुपयुक्त मानी जाती है व्याख्यान विधि, है ना। रोमन पद्धति में 98 को क्या लिखा जाएगा, सभी लोग बताएंगे। रोमन पद्धति में 98 को क्या लिखा जाएगा। चार विकल्प हमारे सामने मौजूद हैं, चार में से एक का चयन करना है, तब आपको बताना है वन थर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से उत्तर लिखेंगे, उत्तर क्या हो जाएगा फटाफट से बताना है। तो आपका उत्तर क्या होगा? अधिकांश लोग जो बता रहे हैं 131 का आंसर बता रहे हैं, क्या क्या बता रहे हैं? बी बता रहे हैं कुछ लोग, और सी बताया प्रीति जी ने, बहुत बढ़िया। इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो होगा सी। सी यानी कि आपका जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, सभी को याद रख लेना है, है ना। यहाँ पर ये आंकड़े दिए हैं और रोमन पद्धति सभी को पता होगा, रोमन जो संख्या होते हो जाती है उसे 98 को लिखा जाएगा तो इस प्रकार से लिखा जाएगा। ठीक है, सभी लोगों को याद रख लेना है, है ना। अगला देख लेते हैं। अगला है एक विद्यार्थी निम्नलिखित उदाहरणों का अवलोकन करता है, इस प्रकार से आपको उदाहरण दिए हैं और निष्कर्ष निकालता है। निष्कर्ष निकालने की उपयुक्त पद्धति कौन सी है? ये उदाहरण है, निम्नलिखित उदाहरणों का अवलोकन करता है, ठीक है, और निष्कर्ष निकालता है। ये आपका सूत्र है और ये पद्धति कौन सी मानी जाएगी, निष्कर्ष निकालने की जो उपयुक्त पद्धति है ये पद्धति कौन सी है, सभी लोगों को उत्तर बताना है। 132 का उत्तर सभी लोग बताएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? 132 का आंसर बताना है दोस्तों। तो उत्तर क्या होगा, है ना, यहाँ पर आपके विकल्प दिए हैं, ये हैं विकल्प, है ना, विश्लेषणात्मक, निगमनात्मक, गतिविधि या फिर आगमनात्मक। तो हमें उत्तर बताना है। इस प्रकार से उदाहरण का अवलोकन करता है और निष्कर्ष निकालता है, और निष्कर्ष निकालने की उपयुक्त जो विधि मानी जाएगी वो कौन कौन सी मानी जाएगी, तब जो आपका आंसर होगा वो क्या होगा, जल्दी से आपको उत्तर बताना है। तो आप सभी ने जो उत्तर बताया है वो क्या बताया है, अधिकांश लोगों ने उत्तर बताया है दोस्तों क्या ए बता रहे हैं कुछ लोग, लेकिन इसका सही उत्तर क्या है, डी, आगमन विधि। आगमन विधि इसका सही हो जाएगा, विकल्प नंबर डी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, है ना, विकल्प नंबर डी क्या दिया है यहाँ पर, उदाहरण दिया है, उदाहरण का अवलोकन कर रहे हैं। और आगमन विधि में क्या होता है आप सभी को पता है। आगमन विधि में हम क्या करते हैं, देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखते हैं जो आगमन पद्धति है, प्रश्न को विस्तृत रूप से संक्षिप्त में हल करके परिवर्तित करती है। निम्नलिखित समीकरण में छात्र इसी पद्धति का प्रयोग करता है। आगमन पद्धति की दिशा देखो यहाँ पर, आगमन पद्धति में क्या होता है, विशेष से सामान्य की ओर, उदाहरण से नियम की ओर और प्रश्न से सूत्र की ओर। यहाँ पर आपको याद रख लेना है, है ना। पहले प्रश्न दिया है, है ना, तो अपन सूत्र की ओर जा रहे हैं तो वहां पर आगमन विधि होगी। उदाहरण दिया है, नियम की ओर जा रहे हैं और विशेष से सामान्य की ओर जा रहे हैं तो आगमन पद्धति होगी। आपको याद कर लेना है आगमन और निगमन पद्धतियों के बारे में किस प्रकार से होता है। तब आपको बताना है कि कक्षा नौवीं में निर्देशांक ज्यामिति परिचय कराने के लिए उपयुक्त उपागम है तो क्या है। 133 का आंसर सभी लोगों को बताना है। उत्तर क्या हो जाएगा, पुष्पेंद्र जी, पूजा जी, अमर जी, उत्तर बताना है 133 का। सभी लोगों का आंसर आएगा। प्रौद्योगिकी समाकलन का उपयोग करते करते हुए निर्देशन, समस्या समाधान, व्याख्यान पद्धति या भूमिका निर्वाह, रोल प्ले। तब आपका 133 का आंसर क्या हो जाएगा, सभी लोगों का आंसर आनी चाहिए 132।
थ्री का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों कि कक्षा नौवीं में निर्देशांक ज्यामिति परिचय कराने के लिए उपयुक्त उपागम है, तो वो है समस्या समाधान, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा, बी नंबर का सही है। कक्षा नौवीं में निर्देशांक ज्यामिति परिचय कराने के लिए कक्षा नौ में ज्यामिति संबंधित प्रश्नों की समस्याओं का समाधान कराना एक अधिक प्रभावशाली उपागम है, क्योंकि कक्षा नौवीं में छात्रों को प्रश्नों के हलों की वैकल्पिक विधि का ज्ञान लगभग हो जाता है। तो याद रख लेना है, कक्षा कक्ष में गणित की भाषा विकसित करने के लिए चार चरण इस क्रम में हैं। गणित की भाषा विकसित करने के लिए ये चार चरण हैं, तो चार चरण में से जो है हमें बताना है कि कौन सा चरण उपयुक्त है। जल्दी से बताओ, प्रतिदिन की भाषा क्या करना है, गणित की भाषा विकसित करने के लिए बताना है इस क्रम में, तो कौन सा क्रम इसका सही होगा। 134 का उत्तर बताएं, सभी लोग बताना है, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा। प्रतिदिन की भाषा, गणितीय परिस्थिति की भाषा, गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा, प्रतीकात्मक भाषा, ऐसा हमें क्रम बताना है कि ये क्रम आपका सही रहेगा। तब आपका ए नंबर ए है, बी नंबर भी है, सी है और डी है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? हमें यहां पर प्रश्न जो दिया है वो क्या दिया है, हमें बताया गया है कि हमें गणित की भाषा विकसित करने के लिए चार चरणों में से कौन सा आपका क्रमबद्ध होगा, तब आपका विकल्प नंबर ए सही होगा। सबसे पहले गणितीय परिस्थिति की भाषा, गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा और प्रतीकात्मक भाषा, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, ए नंबर का सही है, है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। यहां पर देखो, गणित की भाषा को विकसित करने के चार चरण निम्न प्रकार होंगे। प्रतिदिन की भाषा, गणितीय परिस्थिति की भाषा, गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा और फिर प्रतीकात्मक भाषा। ये गणित की भाषा को विकसित करने के चार चरण हैं। अगला क्वेश्चन हमें बताना 135 का, कक्षा छठवीं की पाठ्य पुस्तक से निम्नलिखित को पढ़िए, पूर्णांकों का ऐसा योग में लिखिए जिसका योगफल एक ऋणात्मक पूर्णांक है। उपरोक्त प्रश्न उल्लेख करता है, किसका उल्लेख करता है? 135 का अच्छे से पढ़ना है और उत्तर बताना है। तो सभी लोग उत्तर बताएंगे। कक्षा छठवीं की पाठ्य पुस्तक से निम्न प्रश्नों को पढ़िए और पूर्णांकों का ऐसा युग में लिखिए जिसका योगफल एक ऋणात्मक पूर्णांक है। उपरोक्त प्रश्न उल्लेखित करता है तो क्या करता है, जल्दी से उत्तर बताना है। 135 का आंसर क्या हो जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी लोगों को उत्तर बताना है। थोड़ा सा पढ़ लो किस प्रकार से ये होगा। तो चिंतनपूर्ण प्रश्न, बहुविषयी प्रश्न, बंद अंत वाला प्रश्न या खुले अंत वाला प्रश्न, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सभी लोगों ने उत्तर बताया है, कुछ लोग डी बता रहे हैं और कुछ लोग बी बता रहे हैं। तब आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा? वो होगा डी, यानी कि खुले अंत वाला प्रश्न। ये जो हो जाएगा वो खुले अंत वाला प्रश्न होगा। पूर्णांकों का ऐसा युग्म लिखिए जिसका योगफल एक ऋणात्मक पूर्णांक है। इस तरह के प्रश्न खुले अंत वाले प्रश्न कहलाते हैं। खुले अंत वाले प्रश्न वे होते हैं जिनका अनेक उत्तर जो है होते हैं। तो सभी लोगों को इस प्रकार से संभव है, इस प्रश्नों के अनेक उत्तर संभव हैं, है ना, याद रख लेना है, ठीक है। जैसे खुले प्रश्नों के बारे में यहाँ पर देखेंगे, खुले प्रश्न कौन से हैं, माइनस पाँच प्लस दो तो माइनस तीन, इस प्रकार से इनके जो है अनेक उत्तर होते हैं, अनेक उत्तर जिनके अनेक उत्तर संभव हैं, वे खुले अंत वाले प्रश्न कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। अगला क्वेश्चन है कक्षा छठवीं की इकाई चतुर्भुजों को समझने में जो है चतुर्भुज के कोण गुणधर्म से संबंधित मुख्य परिणाम कागज मोड़ने के क्रियाकलाप द्वारा परिचित कराए गए हैं और उसके पश्चात इन गुणधर्मों पर आधारित अभ्यास दिए गए हैं। इन इस स्तर पर कोणों के गुणधर्म का प्रमाण प्रूफ नहीं दिया गया है, क्योंकि कक्षा छठवीं के विद्यार्थी इस समय बैन हिले के इस स्तर पर हैं। कौन से स्तर पर हैं? अनौपचारिक निगमन, विश्लेषण, निगमन या फिर मानसिक चित्रण। तो बताना है, थोड़ा सा पढ़ लो और थोड़ा सा अच्छे से समझ लो, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा। 136 का उत्तर बताना है, है ना। प्रश्न बड़ा है इसलिए थोड़ा सा आपको अच्छे से पढ़ना है, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा। चतुर्भुज के योग गुणधर्म से संबंधित मुख्य परिणाम कागज के मोड़ने क्रियाकलाप द्वारा परिचित कराए गए हैं और उसके पश्चात इन गुणधर्मों पर आधारित अभ्यास दिए गए हैं, तब आपका उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, स्तर टू, अनौपचारिक निगमन। विनय हिले के अनुसार विद्यार्थी को दो स्तर पर कागज को मोड़कर उसके गुणधर्म को समझाना है, क्योंकि इस स्तर पर विद्यार्थी जो भी देखता है उसे वह उसी प्रकार से समझ लेता है। तो ये किसका है? विनय हिले के अनुसार स्तर दो माना जाएगा अनौपचारिक निगमन, ठीक है, याद रख लेना। अगला क्वेश्चन है, गणित में प्रश्न रखने का अर्थ क्या है? 137 का उत्तर सभी लोग बताएंगे। प्रश्न रखने का अर्थ क्या होता है? विषय वस्तु में ऐसे प्रश्नों का सृजन करना, प्रश्नों को हल करने में असमर्थता, कक्षा में संदेह प्रस्तुत करना या प्रश्न हल करना। तो प्रश्न क्रमांक 137 का उत्तर सभी को बताना है, जल्दी से बताओ उत्तर क्या हो जाएगा। गणित में प्रश्न रखने का अर्थ क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अभ्यास करना है, है ना, बहुत बढ़िया प्रश्न है। तो जिसको भी ग्रुप में ऐड करना है वो टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो जाना। टेलीग्राम ग्रुप में ऐड होने के लिए आपको सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रिक, ठीक है, आईएएस स्टडी ट्रिक सर्च करो और ऐड हो जाओ। तब आपका उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, कक्षा में संदेह प्रस्तुत करना जो है गणित में प्रश्न रखने का जो है अर्थ है। यानी कि यहां पर देखो कि गणित में प्रश्न रखने का अर्थ है कक्षा में संदेह प्रस्तुत करना। प्रश्न पूछने वाले छात्र अंतः प्रेरित होते हैं, जिनसे अन्य छात्र जिनके मन में प्रश्न दबे रहते हैं वे भी लाभान्वित होते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रख लेना है। प्रश्न क्रमांक सी इसका आंसर हो जाएगा, याद रखो। अगला क्वेश्चन है, गणित की अच्छी पाठ्य पुस्तक में होते हुए में होते हैं बहुत सारे क्या होते हैं? सभी लोग बताएंगे।
प्रमेय और उनकी संपत्ति, समन्वेषण के लिए प्रश्न, अभ्यास प्रश्न, हल किए हुए उदाहरण, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? गणित की अच्छी पाठ्य पुस्तक में होते हैं, क्या होते हैं? सभी लोगों का आंसर आना चाहिए, 138 का आंसर आना चाहिए, तब आपका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया आंसर सभी लोगों ने बताया है, बिट्टू पटेल जी, पुष्पेंद्र जी, नीरज जी, बहुत बढ़िया सभी लोगों का आंसर है हल किए हुए उदाहरण, यानी कि डी इसका सही होगा, है ना। गणित की अच्छी पाठ्य पुस्तक में बहुत सारे हल किए उदाहरण होते हैं, क्योंकि हल किए उदाहरणों में अवधारणा का निर्माण होता है, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा, जो अधिकांश लोगों ने सही बताया है, है ना। निम्न कथन पर विचार करना है हमें कि यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं तो चतुर्भुज एक समानांतर चतुर्भुज होगा, यह कथन है। क्या है? प्रमेय है, अभिग्रहित है, परिभाषा है या फिर साध्य है। जैसे पढ़ते थे ना वो कि जीवा पर डाला गया लंब, वो प्रमेय होता था, है ना। यहां पर बताना है कि एक चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं तो चतुर्भुज एक समानांतर चतुर्भुज होगा, यह कथन क्या है? प्रमेय है या फिर अभिग्रहित है या परिभाषा या फिर साध्य है। तो 139 का आपका आंसर क्या होगा? तब आप सभी ने बताया है कि ये जो है वो साध्य है, अर्थात जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा। यह साध्य कथन है, इसका आशय है कि इस प्रकार के चतुर्भुज निर्माण में विकर्णों में ऐसी उत्पत्ति दर्शित होती है, मतलब ये साध्य माना जाएगा, विकल्प नंबर डी माना जाएगा, ठीक है। और प्रमेय जब हम पढ़ते हैं तो बोलते हैं कि सिद्ध करो कि ऐसे से ऐसा होगा, ऐसे से ऐसे, फलाने से ढकाने, इस प्रकार से आता है, ठीक है। तो आप सभी ने प्रमेय पढ़ी है कक्षा दसवीं में, सभी लोग पढ़ते थे, है ना, पाइथागोरस प्रमेय, और सभी लोग प्रमेय पढ़ते थे। अब हमें उत्तर बताना है गणित में प्रदर्श उल्लेख नहीं करता तो क्या नहीं करता। 140 का आंसर सभी लोगों को बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? गोपाल जी, एकता जी, सभी लोगों को उत्तर बताना है। गणित में प्रदर्श उल्लेख नहीं करता, दो चरों के मध्य संबंध को समीकरण में व्यक्त करना, संख्या श्रेणी को ज्यामितीय प्रतिरूप में व्यक्त करना, एक महत्वपूर्ण ज्यामितीय परिणाम को प्रमेय में व्यक्त करना या दिए गए आंकड़ों को आलेख द्वारा व्यक्त करना। तो गणित में प्रदर्श उल्लेख नहीं करता तो क्या नहीं कर सकता, सभी लोगों को उत्तर बताना है। तो उत्तर हो जाएगा सी, यानी कि एक महत्वपूर्ण ज्यामितीय परिणाम को प्रमेय में व्यक्त करना। ए नंबर का, सी नंबर का इसका सही हो जाएगा। ए प्रदर्श उल्लेख नहीं करता, है ना। ज्यामितीय परिणाम के आधार पर नियम बनाना, प्रमेय में व्यक्त करना प्रदर्शन विधि का उदाहरण नहीं है, वरन यह निगमन विधि का उदाहरण है। तो सभी लोगों को याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या है कि तकनीकी पर आधारित खेलों जिनमें संख्याओं के गुणनखंड या द्विआयामी आकृतियों को जोड़कर नई आकृति बनाना आदि होता है, इनका प्रयोग इनका प्रयोग विद्यार्थियों की संख्यात्मक दक्षता और परिकलन दक्षता को बढ़ाता है। इनका प्रयोग विद्यार्थियों को गणित की प्रयोगशाला में व्यस्त रखने में शिक्षक की सहायता करता है। इनका प्रयोग विद्यार्थियों में अवधारणाओं को समझने की क्षमता में वृद्धि करता है ताकि वे अपनी योग्यता के अनुसार अन्वेषण प्रशिक्षण और जो है निष्कर्ष करने के कारण कुशल हों, या फिर इनका प्रयोग शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों के गणित प्रदर्शन का मूल्यांकन करने में सहायता करता है, तब आपको उत्तर बताना है। प्रश्न क्रमांक हमारा 141 है और 141 का जो आंसर सभी लोगों ने बताया है वो सी बताया है। कोई बात नहीं, अगर आपसे नहीं भी बन रहा है दोस्तों तो आप एक अभ्यास कर रहे हो, आने वाले जो भी प्रश्न होंगे या जब हमारी मैराथन क्लास होगी तब आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे बनने चाहिए। यानी कि सी नंबर इसका जो बताया है सभी लोगों ने कि विद्यार्थियों में अवधारणा को समझने की क्षमता में वृद्धि करता है ताकि वे अपनी योग्यता के अनुसार अन्वेषण, प्रेषण, निष्कर्ष करने के कारण कुशल हो जाते हैं। बहुत बढ़िया आंसर सभी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, याद रख लेना है। अन्वेषण विधि को और किस नाम से जाना जाता है, तो 142 का आंसर बताना है। दोस्तों छोटे-छोटे आंसर सभी लोग कर जाते हैं और बड़े आंसरों से डर करके कुछ लोग भाग जाते हैं और कुछ लोग गलत करके आते हैं। तब आप सभी को बहुत अच्छे से पढ़ना है अन्वेषण विधि को और किस नाम से जाना जाता है। और आपने देखा होगा कि बड़े आंसर ज्यादातर पूछे जाते हैं और बड़े आंसर को देख करके दिमाग चकरा जाता है जिनका अभ्यास नहीं होता है। तो आपको अभ्यास करना है। क्या है अन्वेषण विधि को और किस नाम से जाना जाता है, तब आपका आंसर क्या होगा। सभी लोगों ने जो उत्तर बताया है वो बताया ह्यूरिस्टिक विधि, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया आंसर। अन्वेषण विधि को ह्यूरिस्टिक विधि अथवा खोज विधि के नाम से जाना जाता है। इसके प्रवर्तक आर्मस्ट्रांग थे। यह एक बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली है जिसमें छात्र स्वयं खोज कर सीखता है। बहुत बढ़िया आंसर। अन्वेषण विधि को खोज विधि भी कहा जाता है, याद रख लेना है। ह्यूरिस्टिक विधि भी कहा जाता है। इसके आर्मस्ट्रांग जो है प्रवर्तक माने जाते हैं। ये चीज सभी को याद रख लेनी है। सरसों का पुष्प बढ़ाते पढ़ाते हुए निम्नलिखित में सर्वाधिक उपयुक्त पद्धति कौन सी है? आप सरपों से सरसों का पुष्प पढ़ा रहे हैं तो कौन सी पद्धति उपयुक्त मानी जाएगी? अवलोकन, क्षेत्र भ्रमण, व्याख्यान पद्धति या फिर चर्चा पद्धति। सभी को आंसर बताना है। तब आपका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या होगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट है 143 का जो आंसर होगा। सभी लोगों का जो आंसर आ रहा है, कुछ लोग सी बता रहे हैं, कुछ लोग ए बता रहे हैं, और आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा सी, यानी कि क्षेत्र भ्रमण पद्धति जो होगी वो सबसे उपयुक्त मानी जाएगी। तो ये चीज सभी को याद रख लेनी है। उपरोक्त में सरसों का पुष्प पढ़ने के लिए छात्रों में क्षेत्र भ्रमण के लिए जाना सबसे उपयुक्त माध्यम है। इसमें छात्रों में पुष्प के स्वभाव, आवास आदि की भी जानकारी हो सकेगी तथा विषय बहुत रुचिकर हो सकेगा। तब हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया आधारित शिक्षण क्रिया आधारित शिक्षण विधि नहीं है? तो क्रिया आधारित कौन सी नहीं है, सभी को बताना है। सोनम जी, प्रीति जी, पूनम जी, भूपेंद्र जी, सभी लोगों का आंसर आना चाहिए। निम्न में से कौन सी क्रिया आधारित शिक्षण विधि नहीं है? तो क्रिया आधारित बताना है। तब आपका आंसर क्या हो जाएगा? 144 का सभी लोगों को उत्तर बताना है। तो आपका जो आंसर होगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा?
क्रिया आधारित विधि नहीं है तो वो नहीं है व्याख्यान विधि, है ना। ये जो है व्याख्यान विधि बाल केंद्रित विधि नहीं होती और क्रिया आधारित विधि नहीं होती, ये शिक्षक केंद्रित विधि होती है। तो याद रख लेना विकल्प नंबर जो डी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया आंसर सभी लोगों के आए हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों वो क्या है, सामान्य से विशेष की ओर का सिद्धांत लागू होता है तो निगमन विधि में, संश्लेषण विधि में, आगमन विधि में या विश्लेषण विधि में। पहले हम पढ़ चुके हैं, आगमन भी पढ़ लिया है और निगमन भी पढ़ लिया है, दोनों पढ़ लिया है। अब आगमन में बताना है आपको या निगमन में, तो ये तो कन्फर्म है सामान्य से विशेष की ओर दो में से किसी में होता है, तो आपको बताना है 145 का उत्तर क्या हो जाएगा। तब आपका जो आंसर आ रहा है वो क्या आ रहा है, कुछ लोग ए बता रहे हैं, कुछ लोग बी बता रहे हैं, कुछ लोग अभी भी कंफ्यूजन है। तो आगमन और निगमन विधि को थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना है। इसका आंसर हो जाएगा ए। निगमन विधि में सामान्य से विशेष की ओर का सिद्धांत लागू होता है, सभी को याद रख लेना है, ठीक है। और विशिष्ट से सामान्य की ओर जो है आगमन विधि होती है, सभी को बहुत अच्छे से याद करना है। इन चीजों को आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला आपका क्वेश्चन है दोस्तों, गणित शिक्षण में आगमन विधि द्वारा हम आगे बढ़ते हैं तो सूक्ष्म से स्थूल की ओर, सामान्य से विशिष्ट की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर या अज्ञात से ज्ञात की ओर। तो आगमन विधि में बताना है। अब पहले हमने निगमन विधि के बारे में जाना और अब आगमन विधि के बारे में सभी को बताना है। तब उत्तर क्या हो जाएगा, सभी लोगों का जो आंसर आ रहा है, कुछ लोग डी बता रहे हैं, कुछ लोग ए बता रहे हैं। तब आपका 145 का जो उत्तर होगा वो क्या होगा दोस्तों, एक सौ पैंतीस, एक सौ छियालीस का उत्तर बताना है तो एक सौ छियालीस का जो छियालीस का उत्तर होगा वो होगा सी। सी यानी ज्ञात से अज्ञात की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, सी नंबर का इसका सही होगा, याद रख लेना है। ज्ञात से अज्ञात की ओर जो शिक्षण सूत्र है वो आगमन विधि में चलता है, है ना, सभी लोगों को याद रख लेना है। सी नंबर का इसका सही हो जाएगा, याद सभी को करना है, ठीक है, है ना। गणित शिक्षण में आगमन विधि द्वारा हम ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ते हैं, अर्थात गणित शिक्षण करते समय शिक्षक को कक्षा कक्ष में पहले छात्रों को उदाहरण प्रस्तुत करें, फिर उनका जो है नियम व विश्लेषण करें। कह सकते हैं कि उदाहरण से नियम की ओर ये आगमन विधि का जो है माना जाता है। तब आपको एक सौ सैंतालीस का उत्तर बताना है, क्या हो जाएगा, गणित शिक्षण की स्वयं सिद्ध विधि में कौन सी विधि सम्मिलित नहीं है। तो 147 का आंसर सभी लोगों को बताना है। ममता जी, पूजा जी, गोपाल जी, सुरेश जी, सभी का आंसर आना चाहिए। गणित शिक्षण की स्वयं सिद्ध विधि में कौन सी विधि सम्मिलित नहीं है, तो एक सौ सैंतालीस का उत्तर क्या हो जाएगा। और सभी लोगों को वीडियो को लाइक जरूर करना है, जितने लोग भी, अगर 5% भी आपको सीखने को मिल रहा है तो बिना लाइक करे किसी को नहीं जाना है, सभी लोगों को लाइक जरूर करना है। गणित शिक्षण की स्वयं सिद्ध विधि में कौन सी विधि सम्मिलित नहीं है, तब आपका 147 का आंसर क्या हो जाएगा। आप सभी ने बताया है कि जो अनुवांशिक विधि है ये स्वयं सिद्ध विधि में सम्मिलित नहीं होती, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया।
आनुवांशिक विधि गणित शिक्षण की स्वयं सिद्ध विधि में सम्मिलित नहीं है, याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन है गणित में प्रतिचित्रण के लिए निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो प्रतिचित्रण के लिए हमें उत्तर बताना है, तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट में लिखेंगे। प्रश्न क्रमांक 148 का आंसर सभी को बताना है, तो उत्तर क्या होगा? जल्दी से जल्दी जल्दी लिखना है, तब आपका जो उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो क्या होगा? आप सभी ने उत्तर लिख दिया क्या? उत्तर इसका सही होगा सी। सी यानी प्रतिचित्रण गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है, यानी कि जो सी है वो इसका सही होगा। ये सत्य नहीं है, सत्य नहीं है कथन हमें बताना था, तो प्रतिचित्रण गणित पाठ का क्रम का भाग नहीं है, सत्य नहीं माना जाएगा। तो याद रख लेना विकल्प नंबर जो सी है वो आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दो अंकीय संख्या को दूसरी एक अंकीय या दो अंकीय संख्या से गुणा करने की प्रक्रिया को समझने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व जानकारी होना आवश्यक है? यहां पर क्वेश्चन थोड़ा अच्छे से पढ़ लो। दो अंकीय संख्या को दूसरी एक अंकीय या दो अंकीय संख्या से गुणा करने की प्रक्रिया को अगर हमें समझना है तो निम्न में से कौन सी पूर्व जानकारी होना आवश्यक है? योग का क्रम विनिमय गुण, गुणन का क्रम विनिमय गुण, गुणन योग पर वितरण के रूप में, गुणन विभाजन के प्रतिलोम के रूप में। तब 149 का आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से उत्तर बताएंगे। उत्तर क्या होगा? सभी लोगों ने समझ लिया तो उत्तर इसका सही हो जाएगा दोस्तों कि वो क्या हो जाएगा? सी। बहुत बढ़िया, गुणन योग पर वितरण के रूप में, यानी कि जो सी नंबर का है वो सही हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट और सभी का आंसर सही आ रहा है, बहुत बढ़िया आंसर। गुणन योग पर वितरण के रूप में आपका ज्ञान होना चाहिए, ठीक है, सभी लोगों को याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की पाठ्य पुस्तकों की सबसे अधिक महत्वपूर्ण विशेषता निम्न में से कौन सी है? तो है बतानी है। और इसके जस्ट बाद आपकी एक क्वेश्चन के बाद ये आपका लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है। और इस लास्ट क्वेश्चन के बाद आपको ये पांच या दस मिनट बाद आपका एक पर्यावरण का महत्वपूर्ण फैक्टों का वीडियो आएगा जो मैं अपलोड करूंगा, पांच या दस मिनट में आप तक प्रेषित हो जाएगा, तो वो जरूर देखना है, जिसमें सारे की सारी चीजें बताई गई हैं कि टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, है ना, और बर्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, डॉल्फिन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, पर्यावरण का हीरो किसे कहा जाता है। इस प्रकार के महत्वपूर्ण जो प्रश्न हैं वो आप तक प्रेषित किए जाएंगे, जो इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है वो आएगा, तो वो वीडियो जरूर देख लेना, है ना। तो प्राथमिक स्तर पर गणित की पाठ्य पुस्तकों की सबसे अधिक महत्वपूर्ण विशेषता निम्न में से कौन सी है? तब 150 का सभी लोगों ने उत्तर बताया है। क्या बताया है? बहुत बढ़िया आंसर। आंसर क्या है? वो है क्या? संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त रूप में प्रस्तुत किया जाना चाहिए, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है ये कथन जो है बिल्कुल सबसे अधिक महत्वपूर्ण कथन हो जाएगा कि मूर्त से अमूर्त की ओर संकल्पनाओं को जो है प्रस्तुत किया जाना चाहिए गणित में। तो डी नंबर का इसका सही है। सभी लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो सभी लोग लाइक जरूर कर देना। सुरेश जी, शुभम जी, दिलीप जी, है ना, शुभम, आरती जी, सुधा जी, बहुत बढ़िया, उर्मिला जी, प्रीति जी, मंगल जी, नेहा जी, सभी लोगों को लाइक जरूर करने हैं। पुष्पेंद्र जी, pinki जी, है ना, अरुण लोधी जी, लवकुश जी, नीरज जी, पुष्पेंद्र जी और भूपेंद्र जी, कृष्णा जी, ममता जी, शीतला जी, सुरेंद्र जी, पूजा जी, भूपेंद्र जी, बहुत बढ़िया। सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगा होगा आप लोगों के लिए। नेहा जी नेहा जी, पूजा जी, गोपाल जी, है ना, साधना जी, रवि जी, pinki जी, सोनी जी, रुचि जी, सभी लोगों को इसी प्रकार से अपनी ढाई बजे रोज क्लास होती है गणित शिक्षा शास्त्र की, तो सभी लोगों को याद रख लेना है। गौरी जी, सुल्तान जी, शीतला जी, सुरेंद्र जी, सभी को याद रख लेना है। विजय पांडे जी, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से अपनी क्लास, अभी आपका एक पर्यावरण का वीडियो मैंने बनाया है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। सुरेंद्र जी, पूजा जी, अरविंद्र जी, वो वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूं अभी 10 मिनट के बाद अरविंद्र जी, तो वो जरूर देख लेना। और पर्यावरण की पूरी की पूरी लिस्ट आपकी बनी है, पूरा का पूरा कोर्स आपका लगभग जो महत्वपूर्ण चीजें हैं मैंने कंप्लीट करवा दी हैं, तो वो आप देख लेना पूरी की पूरी चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में देखो, पर्यावरण की पूरा का पूरा कोर्स आपका कंप्लीट है। बहुत सारे वीडियो हो, जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट है मैं निरंतर आप तक प्रेषित कर रहा हूं, तो प्लेलिस्ट में जाकर के देखें, ठीक है, देख लेना। और आज के लिए बस इतना ही। शाम को साढ़े छह बजे आपकी पर्यावरण की लाइव क्लास होगी, सात पंद्रह पर आपकी बाल विकास की लाइव क्लास होगी, तो सभी लोग उस क्लास से जुड़ जाना। और ठीक है, हिंदी व्याकरण की जो अपनी हिंदी की क्लास है वो अपन ने दस बजे रखी है, दस दस पे आपकी हिंदी की क्लास स्टार्ट हो जाती है, तो आप लोग अगर देख सको, हिंदी आपको अगर पढ़ना है तो दस दस बजे आपकी हिंदी की क्लास होती है, तो वो देख लेना, ठीक है दिलीप जी। और वीडियो को सभी लोग लाइक करके अपने फेसबुक या व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर जरूर कर देना। ममता जी, pinki जी, जय हिंद।